विश्य विक्यार शक्टी पीट जौला मुखी के सौंदरे करन के लिए नगरोटा बागवां के वस्तु कला महाविद्याले राजी गांदी इंजिनिरिंग कॉलेज की एक शाखार के पचास छात्रों ने बीड़ा उठाया है S.D.M. जौला मुखी अंकुश शर्मा के आगरे पर इस कॉलेज के विभाग प्रमुक सतीश कटवाल और उनके साथ एशोशीट प्रफेसर हर्दोय रोहित कुमार प्रणव कुमार के अलावा पचास प्रशिक्षु वस्तु शिल्प की टीम लेकर मा जौला मुखी की नगरी क को सजाने वस्तवारने के लिए पहुँचे हैं जौला मुखी शहर के कैस्तानों पर दिवारों में ये पेंटिंग की जा रही है जो कई जागलुता भरे संदेश भी देगी बिशु विक्या सक्तिपिर जौला मुखी के सौन्दरिय करण के लिए नगरोटा वागमा की वास्तु कला महमिद्यल्य जो राजीव गांदी इंजिनेरिंग कॉलेज की ही एक शाका है उस कॉलेज के पचास छात्रों ने बीडा उठाया है FDM जौला मुखी अंकू शर्मा के आग्रिया पर इस कॉलेज के बिवाग परमुक शतीश कटबाल और उनके साथ एसोशियेट प्रफेसर हर्शो दियर रोहित कुमार परनब कुमार अमन की टीम अपने साथ 50 परशिक्षू बास्तु सिलब की टीम लेकर मिया जौला मुखी के नगरी को सजाने बसंबारने के लिए आये हैं जौला मुखी शहर के कई सथानों पर दीवारों में ये पेंटिंग की जा रही है जो कई जागरुकता वरे शंदेश दे रहे हैं शेतर की सुंदरता स्वच्चता स्वास्तिया परयवन बचाने बनों की रक्षा करने पानी को बचाने के अलावा कई शंदेश बो अनुबब साजा किये जा रहे हैं जिनको लोग पड़ भी रहे हैं डॉक्टर स्चतीश डडवाल ने बताया कि जौला मुखी परशाशन का ये एक सराहनी कदम है स्चतीश कटवाल बिवागा देक्ष बस्तु कला राजीब गांदी अपनी टीम के साथ आए हैं उन्होले कहा कि मेरे साथ पचास बस्चों की टीम है और हम सब शहर के सौंदरिया करण के लिए लगे हुए हैं सौंदरिया करण की जो प्रक्रिया है उसे 28 नमंबर से लेकर दो दिसंबर तक चलाया जाएगा पूर कॉंडल जोलाजी प्रस्चाशन की तरफ से लिग्रोटा में एंग्जियर्नी कालेज है वहाँ पर सिंपर किया गया था कि हमें कुछ सुझाब गया है कि जोलाजी शहर का जो संदरिक अनल है या बूटिफिकेशन है वहाँ कैसे करें तो कुछ एक सुझाब हमारे पा इसके बारे में आपके क्या पहला है परसाशन की तरफ से लिग्रोटा बगवन से आया हूं और मेरे साथ पचास बच्चों की टीम है जो हम इस सहर की सुंद्यकन के लिए लगे हुए हूं तो हम एक जो सुंद्यकन का परिक्रिया है वह अठाई से दोता तक चलेगी और हम इसको करने की कोशिश करें पूरा धन्यबाद